नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Vibrant e-learning के प्लेटफॉर्म पर। तो आज की क्लास में हम देखेंगे इस संडे का जो कल का आपका पेपर था उसका सॉल्यूशन, मैथ्स पार्ट का सॉल्यूशन इस क्लास में हम देखेंगे। चलिए शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। पेपर का पहला क्वेश्चन दिया हुआ था कि दो उम्मीदवारों के बीच एक चुनाव में पराजित उम्मीदवार ने डाले गए वैध मतों का बयालीस प्रतिशत हासिल किया और पच्चीस लाख पैंतालीस हज़ार आठ सौ मतों से वो चुनाव हार गया। यदि तीन लाख पैंसठ हज़ार पाँच सौ मत जो है वो अवैध घोषित किए गए और तीस परसेंट लोगों ने मत नहीं डाला तो मतदाताओं में मत नहीं डालने वाले लोगों की संख्या लगभग कितनी है? ठीक है, यानी एक इलेक्शन है, उस इलेक्शन में वोटर्स हैं। मान लेते हैं कि टोटल वोटर जो है वो हंड्रेड एक्स है। एक बार मान लेते हैं टोटल वोटर्स हंड्रेड एक्स वोटर्स है, सौ एक्स है। उनमें से थर्टी परसेंट ने अपना वोट कास्ट नहीं किया। ठीक है, इसका मतलब थर्टी परसेंट मतलब थर्टी एक्स, थर्टी एक्स ने वोट कास्ट नहीं किया तो बचे सेवेंटी एक्स। सेवेंटी एक्स लोगों ने वोट जो है अपना कास्ट किया, वोट डाला। उनमें से भी three lakh sixty five thousand and five hundred इतने वोट जो है वो इनवैलिड हो गए। इनमें से इनवैलिड वोट हो गए तीन लाख पैंसठ हज़ार पाँच सौ, ये इनवैलिड वोट है। ठीक है, इसका मतलब वैलिड वोट बचे, वैध मत या वैलिड बचे कितने, सेवेंटी एक्स माइनस तीन लाख पैंसठ हज़ार पाँच सौ, इतने वोट वैलिड बचे। अब इन वैलिड, वैलिड जो वोट हैं, इन वोटों का फोर्टी टू परसेंट जो डिफीटेड कैंडिडेट है, जो पराजित उम्मीदवार है, उसको फोर्टी टू परसेंट मिला इनका। मतलब ये जितने भी हैं उनका फोर्टी टू परसेंट इसको मिला। तो जो विनिंग कैंडिडेट होगा, जो जीता है, विजेता उम्मीदवार, उसको बाकी बचा हुआ फिफ्टी एट परसेंट मिला होगा। मान लो ये टोटल हंड्रेड परसेंट है तो इसका फोर्टी टू परसेंट इसको मिला तो फिफ्टी एट परसेंट इसको मिलेगा। ठीक है, इसका मतलब ये कितने परसेंट से लॉस किया इसने, तो इनका यानी वैलिड वोटों का सिक्सटीन परसेंट का डिफरेंस है दोनों के वोटों में, तो उसने सोलह परसेंट वोटों से लॉस किया है। यानी हम ये कह सकते हैं कि सेवेंटी एक्स माइनस तीन लाख पैंसठ हज़ार पाँच सौ। इसका सोलह परसेंट सोलह परसेंट मतलब सोलह बट्टे सौ। सोलह परसेंट जो है वो बराबर होना चाहिए। कितने वोटों से आ रहा था वो? तो पच्चीस लाख पैंतालीस हज़ार और आठ सौ के बराबर होना चाहिए। ये वाली वैल्यू इतनी होनी चाहिए, ठीक है? इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई करेंगे। सिक्सटीन और हंड्रेड को इधर ले आएँगे, फिर इसको इधर लाएँगे, ट्रांसफ़र करेंगे तो सेवेंटी एक्स की वैल्यू आ जाएगी। सेवेंटी एक्स की वैल्यू होगी two five four five eight zero zero into hundred upon sixteen. पहले ये इधर आएगा और इसके अंदर फिर ये ऐड हो जाएगा इधर आके three six five five zero zero. ये सेवेंटी एक्स की वैल्यू है। यहाँ से हम, हमें बताना है कि जो मत नहीं डालने वाले लोग हैं उनकी संख्या, लगभग संख्या कितनी है, ठीक है। मत नहीं डालने वाले, मत नहीं डालने वाले कितने हैं? थर्टी एक्स। तो हमें थर्टी एक्स की वैल्यू बतानी है। सेवेंटी एक्स की वैल्यू अपने पास है, हमें थर्टी एक्स की वैल्यू बतानी है। तो अगर मैं टेन एक्स की वैल्यू निकालूं तो सेवन से इसको डिवाइड कर देंगे, जो भी ये नंबर आएगा उसको हम सेवन से डिवाइड कर देंगे तो ये टेन एक्स की वैल्यू हो जाएगी। और अगर थर्टी एक्स की वैल्यू निकालें, थर्टी एक्स, तो थर्टी एक्स की वैल्यू निकालने के लिए इसको हम थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी कुल मिला के थर्टी एक्स की वैल्यू ये वाली आएगी जो हमने लिख रखी है, ये थर्टी एक्स की वैल्यू आएगी। इसको आप अगर लगभग कैलकुलेट करें तो ये लगभग लगभग सत्तर लाख आएगा, लगभग लगभग सेवेंटी लाख आएगा। सत्तर लाख का मतलब हो गया लगभग सात मिलियन, सेवेंटी मिलियन हो जाएगा, सॉरी सेवन मिलियन, लगभग सेवन मिलियन इसकी वैल्यू आएगी। ये थोड़ा सा कैलकुलेशन है लेकिन ज़्यादा मुश्किल भी नहीं है। आप सिक्सटीन से डिवाइड कर ले, पूरा डिवाइड हो जाएगा। ये डिवाइड होके उसमें ऐड करेंगे, फिर सेवन से भी डिवाइड हो जाएगा और इंटू थ्री कर देंगे तो ऑलमोस्ट लगभग वैल्यू बतानी है तो लगभग सेवन मिलियन के आसपास जाएगी। पूरा कैलकुलेट भी नहीं करना है, आप जीरोज में कैलकुलेट करेंगे तो भी आपको पता लग जाएगा। सेवन मिलियन या कह सकते हैं लगभग सत्तर लाख, एक मिलियन दस लाख होता है तो सत्तर लाख मतलब सात मिलियन हो जाएँगे, ठीक है, सेवन मिलियन। तो पहले का आंसर होगा सी ऑप्शन, ठीक है। इसकी लगभग वैल्यू कैलकुलेट कर लो, जैसे ये पच्चीस पैंतालीस हज़ार कर लो इसको, ये छत्तीस, इसको पचपन सौ को पाँच हज़ार ही कर दो सीधा ना, ठीक है, तीन लाख साठ हज़ार कर दो, लगभग वैल्यू लोगे तो सात मिलियन के आसपास वैल्यू आ जाएँगे, ठीक है। थोड़ी सी कैलकुलेशन है क्वेश्चन में, लेकिन क्वेश्चन जो है वो कॉन्सेप्ट जो है वो आसान है बिल्कुल। चलिए दूसरा क्वेश्चन।
दूसरा क्वेश्चन, इसमें कैलकुलेशन भी आसान है और कॉन्सेप्ट भी बिल्कुल आसान है। दिया हुआ है कि सुरभि ने 2550 रुपये में एक हीटर खरीदा और इसे चार परसेंट चक्रवृद्धि ब्याज दर पर दो किस्तों में भुगतान करने का निर्णय किया, तो हर किस्त की जो राशि है वो कितनी है। ठीक है, उसने एक हीटर खरीदा four percent compound interest rate पे, फोर परसेंट मतलब हो गया वन अपॉइंट ट्वेंटी फाइव। इसका मतलब हुआ कि उसका जो मूलधन या प्रिंसिपल और उसकी जो इंस्टॉलमेंट है, पहली इंस्टॉलमेंट और उसके प्रिंसिपल का रेशियो होगा ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी सिक्स, पच्चीस पे एक ब्याज लगेगा तो ट्वेंटी सिक्स की इंस्टॉलमेंट देनी पड़ेगी। दूसरी के लिए यही रेशियो स्क्वायर हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर यानी सिक्स ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी सिक्स का स्क्वायर मतलब सेवन ट्वेंटी सिक्स। अब चूंकि वो इक्वल इंस्टॉलमेंट दे रही है तो इन दोनों को इक्वल करेंगे, इक्वल करेंगे तो इसको हमें ट्वेंटी सिक्स से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। मल्टीप्लाई करते ही पी और आई का जो नया रेशियो है, जो न्यू रेशियो है इन दोनों का, ट्वेंटी सिक्स इंटू ट्वेंटी फाइव ये सिक्स फिफ्टी हो जाएगा और twenty six into twenty six six seven six हो गया, ये सिक्स ट्वेंटी फाइव और सिक्स सेवन सिक्स। इसका मतलब ये हुआ कि अगर हर किस्त छः सौ छिहत्तर रुपये की हो तो पहला मूलधन छः सौ पचास होगा पहली किस्त का, दूसरी किस्त का मूलधन छः सौ पच्चीस रुपये होगा। ठीक है, अगर हम टोटल मूलधन या टोटल प्रिंसिपल देखें तो ये हो रहा है वन टू सेवन फाइव, बारह सौ पचहत्तर, जबकि हमें टोटल मूलधन जो है वो दिया हुआ है कितना, कि उसने कितना उधार छोड़ा हुआ है, उसने उधार छोड़ा हुआ है टू फाइव फाइव जीरो, जो कि इसका एग्जैक्टली दो गुना, इसका एग्जैक्टली डबल है। इसका मतलब जो seven seven six seven six की जो किस्त है, जो इंस्टॉलमेंट है, वो भी डबल है, तो इसको डबल कर देंगे हम, डबल कर देंगे तो ये वैल्यू आ जाएगी वन थ्री फाइव टू, यानी हर इंस्टॉलमेंट कितने रुपए की बढ़नी होगी, एक हज़ार तीन सौ बावन। इसमें सी ऑप्शन आंसर होगा, तेरह सौ बावन रुपये की एक इंस्टॉलमेंट बनेगी। ठीक है, आसान क्वेश्चन था बिल्कुल। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन है, एक मिश्रण के 40 लीटर में दूध और पानी का अनुपात तीन दो है, दस लीटर मिश्रण निकालकर उसकी जगह दस लीटर दूध मिला दें तो नए मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात कितना होगा। ठीक है, देखिए 40 लीटर में तीन दो का रेशियो है, तो अगर आप 40 में तीन दो का रेशियो देखें, 40 को तीन रेशियो दो में बांटें तो मिल्क और वाटर का रेशियो क्या होगा, थ्री टू में डिवाइड करें, टोटल फाइव हुआ तो फाइव की वैल्यू दे रखी है फोर्टी, चालीस लीटर। इसका मतलब एट टाइम्स हो गया, है ना? एट से मल्टीप्लाई हुआ तो कितना मिल्क हुआ? ट्वेंटी फोर लीटर। और यहाँ पर ये कितना हो जाएगा? सिक्सटीन लीटर। एट से मल्टीप्लाई कर लेंगे। मतलब मिश्रण में चौबीस लीटर तो क्या है? दूध है और सोलह लीटर पानी है। अब कह रहे हैं कि दस लीटर मिश्रण निकाल दें। अगर दस लीटर निकालेंगे तो निकाले गए में भी तीन दो के रेशियो में ही होगा, क्योंकि आप उसको अलग रेशियो तो कर नहीं सकते। अलग रेशियो तब होगा जब बाहर से आप कुछ मिलाएँगे। अलग से आप निकाल नहीं पाएँगे कि दूध को अलग निकाल लें और पानी को अलग से निकाल लें, वो मिला हुआ मिश्रण ही निकलेगा, उसमें भी तीन दो ही होगा जो दस लीटर निकालेंगे। तो इसको भी अगर तीन दो में बांट के देखें, टोटल पाँच हुआ, पाँच की वैल्यू दस लीटर है, निकाला गया मिश्रण दस लीटर है, इसका मतलब दूध कितने लीटर निकाला छः और पानी कितने लीटर निकाला चार। जो दस लीटर निकालेंगे उसमें छः लीटर दूध होगा और चार लीटर पानी निकलेगा, ठीक है। अब उसकी जगह हमने क्या किया, दस लीटर दूध मिला दिया, यानी ये चौबीस लीटर दूध था, इसमें से छः लीटर माइनस हो गया, ठीक है, दूध छः लीटर माइनस हो गया और इस पानी में से चार लीटर पानी जो है वो माइनस हो गया। अब पानी तो आपने मिलाया नहीं, आपने क्या मिलाया, आपने दस लीटर दूध इसमें वापस मिला दिया। इसका मतलब ये रेशियो आएगा, देखो दूध तो कितना हो गया, चौबीस माइनस छः अठारह, अठारह और दस कितना हो गया अट्ठाईस, और सोलह माइनस चार कितना हो जाएगा बारह, अट्ठाईस बारह का रेशियो होगा। इसको और सिंप्लीफाइड करें तो और सिंप्लीफाई करेंगे तो ये आ जाएगा सेवन रेशियो थ्री, यानी सी ऑप्शन, थर्ड ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। सिंपल सा क्वेश्चन है ये भी, सेवन रेशियो थ्री आ जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट है साधारण ब्याज पर, है ना, सिंपल इंटरेस्ट पर एक कोई सम है जिसको छः वर्षों में, जो छः वर्षों में बढ़कर उनसठ हज़ार दो सौ रुपये हो जाता है और दस वर्ष में बढ़कर बहत्तर हज़ार रुपये हो जाता है। देखो छः साल में तो हुआ कितना, सिक्स ईयर्स में तो हो गया उनसठ दो सौ और टेन ईयर्स में हो गया बहत्तर हज़ार। इसका मतलब ये हुआ कि चार साल में, देखो फोर इयर्स का गैप है, चार ईयर में कितना ऐसा ही बना, ऐसा ही मतलब सिंपल इंटरेस्ट या सरल ब्याज या साधारण ब्याज कितना बना, तो इन दोनों का डिफरेंस देखो ये कितना बढ़ा, इसमें से ये घटाएँगे तो ये आएगा बारह हज़ार आठ सौ, क्योंकि ब्याज ही बढ़ेगा, मूलधन तो बढ़ता नहीं है, ठीक है, इसलिए ब्याज ही बढ़ा होगा ये, तो बारह हज़ार आठ सौ रुपये ब्याज बढ़ गया चार साल में, इसका मतलब चार साल का ब्याज है बारह हज़ार आठ सौ।
एक साल का ब्याज कितना हुआ? एक साल का चार से डिवाइड कर देंगे तो बत्तीस सौ रुपये, एक साल में बत्तीस सौ रुपये ब्याज बनेगा, ठीक है। छः साल में कितना बना होगा, क्योंकि छः साल बोला हुआ है तो छः साल में कितना बना होगा, ठीक है। छः साल, इसको छः गुणा कर दे, बत्तीस सौ इंटू छः कर दें तो ये आ जाएगा उन्नीस हज़ार दो सौ रुपये, यानी छः साल में उन्नीस हज़ार दो सौ रुपये ब्याज बना है। तो ये जो उनसठ हज़ार दो सौ रुपये बने हैं ना, मिश्रधन है, ये अमाउंट है टोटल, इस अमाउंट में उन्नीस हज़ार दो सौ रुपये इंटरेस्ट है, मतलब ब्याज है। तो अगर मैं ये कहूँ कि प्रिंसिपल कितना है तो उनसठ हज़ार दो सौ में से उन्नीस हज़ार दो सौ माइनस कर दें, यानी चालीस हज़ार रुपये क्या है, चालीस हज़ार रुपये मूलधन या प्रिंसिपल है, ठीक है। चालीस हज़ार रुपये। सबसे पहले हमने प्रिंसिपल पता कर लिया। अब क्वेश्चन ये कह रहा है कि अगर ब्याज दर दो परसेंट ज़्यादा होती, मतलब एक साल में दो परसेंट ब्याज ज़्यादा मिलता, ब्याज मिलता है हमेशा प्रिंसिपल या मूलधन पर, तो चालीस हज़ार रुपये का दो परसेंट, तो चालीस हज़ार का अगर दो परसेंट निकालें, चालीस हज़ार का दो परसेंट अगर निकालें तो वो बनेगा आठ सौ रुपये। इसका मतलब हर साल आठ सौ रुपये ज़्यादा मिलता। तो अभी एक साल में कितना मिल रहा था, बत्तीस सौ रुपये, बत्तीस सौ रुपये एक साल का मिल रहा था। आठ सौ रुपये ज़्यादा मिलते तो बत्तीस सौ प्लस आठ सौ यानी एक साल में चार हज़ार रुपये ब्याज बनता, चार हज़ार रुपये ब्याज बनता हर साल का। चार हज़ार रुपये के हिसाब से हमें कहना बत, बताना है कि छिहत्तर हज़ार रुपये कब तक हो जाएगा, यानी चालीस हज़ार से बढ़कर छिहत्तर हज़ार रुपये होने में तो कितना टाइम लगेगा। इसका मतलब कितना ब्याज बढ़ाना है, ठीक है। चालीस हज़ार से छिहत्तर हज़ार मतलब हमें छत्तीस हज़ार रुपये ब्याज बढ़ाना है, छत्तीस हज़ार रुपये। और हम कह रहे हैं एक साल में चार हज़ार बनेगा, तो छत्तीस हज़ार बनने में कितने साल लगे, छत्तीस हज़ार बनने में चार हज़ार के हिसाब से कितने साल लगने वाले हैं, तो इसका मतलब हुआ कि नौ साल लगने वाले हैं। नाइन ईयर्स में ये ब्याज बढ़ के छत्तीस हज़ार हो जाएगा और चालीस हज़ार प्लस छत्तीस हज़ार मिलके मिश्रधन या अमाउंट जो है वो छिहत्तर हज़ार है ना, सेवेंटी सिक्स थाउजेंड तक पहुंच जाएगा। ये आपका आंसर होगा नाइन ईयर्स। नाइन ईयर्स बाद में ये सेवेंटी सिक्स थाउजेंड हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, देखो अगला है पच्चीस विद्यार्थियों का औसत वजन बासठ किलोग्राम था, बाद में पता चला कि बावन की जगह बयालीस लिख दिया गया, ठीक है। और ये भी पता चला कि पचपन एक बार लिखना था लेकिन उसको दो बार लिख दिया, फिफ्टी फाइव को दो बार लिख दिया, तो नया एवरेज कितना होगा। देखो हम चेंज देखते हैं, डेविएशन, डेविएशन या चेंज कितना आया। तो पुराना औसत तो बासठ था, उसको तो आप फिक्स रखो, मान लो कि एवरेज बासठ ही था तो बासठ में कितना चेंज आएगा वो देखते हैं। देखो बयालीस को तो हमें हटाना पड़ेगा क्योंकि बयालीस गलत लिखा हुआ है, उसकी जगह हमें क्या लाना पड़ेगा, उसकी जगह हमें बावन लाना पड़ेगा। बयालीस को हटाया और उसकी जगह बावन लेके आए, ठीक है, यानी दस जुड़ा, दस बढ़ जाएगा टोटल के अंदर। उसके बाद में कह रहे हैं पचपन दो बार लिखा हुआ है तो एक पचपन को हटाना पड़ेगा, तो हमने पचपन माइनस किया, एक पचपन माइनस किया, तो कुल मिला के हम कह सकते हैं कि जो चेंज हुआ वो माइनस, यहाँ पर देखो प्लस का दस हुआ और ये दस माइनस पचपन यानी माइनस का फोर्टी फाइव का चेंज हुआ, यानी टोटल में पैंतालीस की कमी हो जाएगी, फोर्टी फाइव कम हो जाएगा टोटल जो होगा वो, ठीक है। अब फोर्टी फाइव कितने लोगों का कम होगा, तो फोर्टी फाइव कम होगा पच्चीस लोगों का, पच्चीस लोगों का सबका एवरेज कम होगा। तो एवरेज में अगर लें तो पच्चीस लोगों का, तो हर एक आदमी का कितना कम हुआ, पच्चीस से डिवाइड कर देंगे, इसको सरल कर लें तो नाइन अपॉन फाइव हो जाएगा, यानी माइनस का वन पॉइंट एट हो जाएगा। तो एवरेज जो है उसमें वन पॉइंट एट का, एट की कमी या डिक्रीमेंट हो जाएगा। तो पुराना एवरेज सिक्सटी टू था, उसमें से वन पॉइंट एट अगर माइनस करें तो इसका मतलब नया एवरेज जो है वो सिक्सटी पॉइंट टू हो जाएगा, साठ पॉइंट दो। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। केवल आपको ये देखना है कि आपको हटाना क्या है और जोड़ना क्या है। उस चेंज को आप 25, क्योंकि टोटल 25 डेटा है या 25 लोग हैं, तो सभी का में डिवाइड करेंगे तो एवरेज में कितना बढ़ेगा या घटेगा वो आपको आइडिया लग जाएगा, और वो आप पुराने एवरेज में प्लस माइनस करके इजीली बता सकते हैं कि नया एवरेज कितना होगा, ठीक है। चलिए इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक पेन का अंकित मूल्य एक सौ इक्कीस रुपये है, मार्क प्राइस जो है वो वन ट्वेंटी वन है, और ये जो प्राइस है ये सीपी से यानी कॉस्ट प्राइस से टेन परसेंट ज़्यादा है, ठीक है। और जो अंकित मूल्य है उस पर बीस परसेंट छूट देकर इसको बेचा जाता है, यानी ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट पर उस वस्तु को बेचा गया। तो आपको बताना है प्रॉफिट या लॉस परसेंट कितना, क्योंकि हमें परसेंट में आंसर देना है इसलिए वन ट्वेंटी वन को हम काम में नहीं लेंगे, उसको हम छोड़ सकते हैं, हम सीधा रेशियो काम में लेंगे। देखो कह रहे हैं कि जो अंकित मूल्य है वो क्रय मूल्य से दस परसेंट ज़्यादा है, यानी सीपी से एमपी दस परसेंट ज़्यादा है, दस परसेंट ज़्यादा है इसका मतलब टेन रेशियो इलेवन है सीपी और एमपी का रेशियो। फिर कह रहे हैं कि बीस परसेंट डिस्काउंट दिया गया, इसका मतलब एमपी से एसपी का रेशियो बीस परसेंट होगा एक बट्टा पाँच, यानी पाँच पर एक की छूट दी गई तो पाँच अनुपात चार होगा, ठीक है। एमपी से एसपी का ratio five ratio four, MP को इक्वल करना है, एमपी को इक्वल करेंगे तो एमपी की वैल्यू एक जगह इलेवन है और एक जगह फाइव है, दोनों जगह अगर इक्वल करें इसको तो यहाँ फाइव से मल्टीप्लाई कर दें और यहाँ इलेवन से मल्टीप्लाई कर दें ताकि एमपी इक्वल हो जाए। तो सीपी कितना बना फिफ्टी, और एम पी फिफ्टी फाइव हो जाएगा, हालाँकि उसका कोई रोल नहीं है, और ये हो जाएगा कितना? फोर्टी फोर इसका मतलब पचास रुपए की वस्तु को चौवालीस रुपए में बेचा गया। तो लॉस हुआ, कितने का लॉस हुआ? छः का। और कितने का लॉस हुआ? परसेंट में अगर देखें तो छः का लॉस हुआ पचास पे इंटू सौ। इसको अगर सोल्व करें तो इसका मतलब ट्वेल्व परसेंट लॉस हो जाएगा। ट्वेल्व परसेंट लॉस होगा, सी ऑप्शन आंसर होगा। Twelve percent loss. Next देखो, अगला दिया हुआ है, एक शंकु के आकार के भंडारण टैंक की ऊंचाई और त्रिज्या क्रमशः नौ फीट और सात फीट है। देखो, एक कोन की शेप में एक स्टोरेज है, स्टोरेज टैंक दिया हुआ आपको, ठीक है, यानी अनाज वगैरह स्टोर करने के लिए, पानी स्टोर करने के लिए एक टैंक दिया हुआ है। इस कोन की शेप में, शंकु की शेप में है। इसकी हाइट रेडियस दोनों दे रखी है। रेडियस यानी आर की वैल्यू तो कितनी है, सेवन फीट, सेवन फीट दे रखी है, और हाइट, इसकी हाइट दे रखी है आपको नाइन फीट। और आपको कह रहा है कि इसके अंदर कितना पानी या अनाज या भरा जा सकता है, यानी इसका वॉल्यूम या आयतन कितना, आपसे ये पूछा हुआ है। तो आपको पता है वॉल्यूम या आयतन का फॉर्मूला क्या होता है, वॉल्यूम होता है one upon three pi r square h. Value रखेंगे तो वन अपॉन थ्री पाई की वैल्यू ट्वेंटी टू अपॉन सेवन लेनी है, आर की वैल्यू सेवन है ही और एच की वैल्यू नाइन है। ये सेवन इससे कैंसिल आउट हुआ, थ्री इससे हो जाएगा, सात इंटू तीन इक्कीस, इक्कीस इंटू बाईस करेंगे तो आंसर हो जाएगा four sixty two square feet आ जाएगा, स्क्वायर फीट वर्ग foot, sorry cubic foot, area नहीं है तो क्यूबिक फुट आ जाएगा, क्यूब में आ जाएगा, ठीक है, यानी फुट का फीट का क्यूब हो जाएगा। तो आंसर होगा C option, four sixty two cubic feet. Next देखिए, कह रहे हैं एक कमरा है, एक रूम है, उसकी लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट तीनों दे रखी है आपको। लेंथ दे रखी है नौ मीटर पच्चीस सेंटीमीटर, एक मीटर में सौ सेंटीमीटर, हंड्रेड सेंटीमीटर होंगे, तो नौ में नौ सौ हो गए और प्लस पच्चीस और हो गए, यानी नौ सौ पच्चीस सेंटीमीटर तो लेंथ है, ठीक है। और छः सौ पचास जो है वो उसकी ब्रेड्थ या चौड़ाई है, और दो सौ पचहत्तर उसकी हाइट है। अब कह रहे हैं कि एक सबसे बड़ा जो टेप है, सबसे बड़ा मेजरिंग टेप जो है वो आपको बताना है, जिससे कि आप इन तीनों को पूरा पूरा माप सकें। और ये क्वेश्चन एच सी एफ का होता है, आपको पता है। अगर पूरा पूरा मापना है मतलब ऐसा नंबर ढूंढना है सबसे बड़ा जो तीनों को पूरा पूरा डिवाइड कर सके, और तीनों को पूरा पूरा डिवाइड करता है वो सबसे बड़ा नंबर होता है एच सी एफ, ठीक है। तो इसका मतलब हमें एच सी एफ निकालना है, तो तीनों नंबर का एच सी एफ निकाल दें। एच सी एफ मतलब कॉमन लेना है, तो क्लियर दिखाई दे रहा है कि 25 कॉमन आएगा, इसका मतलब 25 सेंटीमीटर इसका आंसर होगा। तीनों का एच सी एफ लेना आपको सीधा, डी ऑप्शन होगा करेक्ट आंसर, ठीक है। नेक्स्ट देखें, अगला दिया हुआ है छह पुरुष और तीन लड़के एक साथ काम करते हुए एक आदमी और एक लड़के के द्वारा एक साथ किए गए कार्य का पांच गुना काम कर सकते हैं। एक पुरुष और एक लड़के की कार्य क्षमता का अनुपात कितना है? कह रहे हैं कि छह man, six man plus three boys अगर ये मिल जाएं तो ये बराबर काम करेंगे, पांच गुना काम करेंगे किसका, एक मैन प्लस एक बॉय। ठीक है, ये तो हो गया छह आदमी और तीन लड़कों का कार्य, और ये हो गया एक आदमी और एक लड़के का। अगर एम और बी उनकी एफिशिएंसी है, ठीक है, तो एक आदमी एम काम करता है तो छः एम करेंगे, और एक लड़का बी काम करता है तो तीन तीन बी करेंगे, है ना। ऐसे ही एक आदमी और एक लड़के का काम, कह रहे हैं जितना एक लड़का और एक आदमी करते हैं मिलकर उसका पांच गुना काम ये कर सकते हैं, तो बराबर five into M plus B रख दिया हमने इक्वल में। अब यहाँ से सोल्व कर लेंगे, सिक्स एम इधर फाइव एम उधर जाएगा तो एक एम बचेगा, ये तीन बी पाँच बी में से घटेंगे दो बी बचेगा, तो इसका मतलब एम और बी का रेशियो क्या आएगा, टू रेशियो वन आ जाएगा, टू वन, ये उनकी एफिशिएंसी का रेशियो होगा, तो आंसर हो जाएगा A option, two ratio one होगा। ठीक है, आसान सा क्वेश्चन था बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कह रहा है दिन में छः घंटे काम करने वाले चार पंप एक टैंक को तीन दिनों में खाली कर सकते हैं। देखिए चार पंप हैं, छः घंटे काम करें तीन दिनों में, मान लो कि एक गैलन या एक लीटर या एक किलो लीटर जो भी कहें पानी को खाली कर सकते हैं। एम डी एच रूल लगा रहे हैं हम, ठीक है, एम डी एच ई वाला रूल लगा रहे हैं, ठीक है। फिर कह रहे हैं कि वही चार पंप, वापस चार पंप है, एक दिन में कितने घंटे काम करें, मान लो एक्स घंटे काम करते हैं, तो वही एक टैंक जो है वो खाली हो जाना चाहिए, वही एक किलो लीटर या एक गैलन खाली हो जाना चाहिए। दोनों को इक्वल रखेंगे, यहाँ से एक्स की वैल्यू आ जाएगी, एक्स की वैल्यू 18 आ जाएगी, यानी हर दिन उनको 18 घंटे काम करना पड़ेगा तब जाके वो पूरा टैंक खाली कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, एक दुकानदार ने चौबीस हज़ार में एक स्कूटर और दो लाख चालीस हज़ार में एक कार खरीदी। उसने स्कूटर को 25% लॉस पर और कार को 10% प्रॉफिट पर बेचा, तो उसका प्रॉफिट या लॉस टोटल कितना होता है वो बताना आपको। ठीक है, देखो चूंकि मुझे परसेंट में बताना है तो फिर से मैं सीपी जो है इनके या जो एसपी जो भी है उनका हम यूज में नहीं लेंगे। सीपी दिया हुआ है यहाँ पे दोनों का, उसको हम यूज नहीं लेंगे, उसकी जगह हम रेशियो यूज लेंगे ताकि क्वेश्चन थोड़ा आसान हो जाए। देखो स्कूटर, स्कूटर का सीपी है, सीपी अगर लिखें दोनों का तो चौबीस हज़ार है और कार का सीपी जो है वो दो लाख चालीस हज़ार है। अगर मैं सिंपल रेशियो लूँ तो वन रेशियो टेन आ रहा है। थोड़ा सा परसेंट आसान रहे उसके लिए मैं सौ और हज़ार मान लेता हूँ एक बार, है ना, ताकि परसेंट निकालना आसान रहे। अब कह रहे हैं स्कूटर को 25% लॉस पर बेचा तो 100 का 25% निकालें तो इसका मतलब पच्चीस रुपये हो गया।
यहाँ पर लॉस पच्चीस रुपए का है, ठीक है, और इसको उसने दस परसेंट प्रॉफिट पर बेचा तो इसका दस परसेंट सौ हो गया, ये प्रॉफिट हो गया। अगर कुल मिला के देखें तो माइनस पच्चीस है और प्लस का सौ है, इसका मतलब पिचहत्तर रुपये का प्रॉफिट हो रहा है, लॉस और प्रॉफिट दोनों मिलाएं। और ये कितने पर हो रहा है, तो सौ रुपये का स्कूटर था, हजार रुपये की कार थी, यानी ग्यारह सौ पर हो रहा है, ग्यारह सौ रुपये पर इतना प्रॉफिट हो रहा है अपने पास, पिचहत्तर रुपये का प्रॉफिट हो रहा है। तो अगर प्रॉफिट परसेंट निकालें तो बट्टे ग्यारह सौ इंटू सौ कर दें, ठीक है, ये इससे डिवाइड हो जाएगा, पिचहत्तर को ग्यारह से डिवाइड कर लेंगे तो लगभग आंसर जो जाएगा आपका वो छः से ही नौ बट्टे ग्यारह परसेंट, ठीक है। कौन सा ऑप्शन होगा, बी ऑप्शन, छः से ही नौ बट्टे ग्यारह परसेंट का प्रॉफिट हो जाएगा कुल मिला के, ठीक है। क्वेश्चंस को थोड़ा आसान करना सीखें, सीपी का यूज ना करें, कैलकुलेशन ना बढ़ाएं, उसके बजाय रेशियो का यूज करें सिंपल, और रेशियो में भी हंड्रेड और थाउजेंड और टेन इनका यूज करें ताकि आप परसेंट थोड़ा इजीली निकाल पाएँ, ठीक है। नेक्स्ट देखें, कह रहे हैं एक व्यक्ति अपनी आधी यात्रा का सत्तर किलोमीटर ट्रेन द्वारा, सत्तर किलोमीटर की चाल से ट्रेन द्वारा, शेष का आधा चालीस की स्पीड से बस द्वारा, और शेष जो बची हुई यात्रा है वो दस की स्पीड से साइकिल से करता है। देखो टोटल जितनी भी होगी उसका आधा आधा वो ट्रेन से करता है, बाई ट्रेन, कितनी स्पीड से, सेवेंटी किलोमीटर पर आवर। उसके बाद जो बच जाएगा, जितनी भी बच जाएगी उसका आधा फिर से, ये इसका हाफ है और ये इसका हाफ है, जो बची हुई यात्रा है उसका आधा उसने बस से किया, कितनी स्पीड से, चालीस किलोमीटर पर आवर की स्पीड से, ठीक है। और बाकी जो यात्रा है यानी जो भी आधा यहाँ बचेगा वो उसने किया साइकिल से, साइकिल से किया कितनी स्पीड से, दस किलोमीटर पर आवर। ये कुछ कंडीशन दे रखी है। अब मैं यहाँ पे बट्टा दो बट्टा दो दो बार करना पड़ेगा, तो मैं मान लेता हूँ टोटल यात्रा चार किलोमीटर है। चार किलोमीटर में से दो किलोमीटर उसने ट्रेन से की, बाकी बची दो किलोमीटर, उसका आधा मतलब एक किलोमीटर उसने बस से की, बाकी एक किलोमीटर उसने साइकिल से की। अब एवरेज स्पीड निकालनी है, तो एवरेज स्पीड का जो फॉर्मूला होता है वो ये है, या जो मेथड होता है वो ये है कि total distance upon total time. Total distance हमने कितनी ले रखी है, फोर, तो चार, ये तो हो गई टोटल डिस्टेंस। टाइम की बात करें तो यहाँ पर दो किलोमीटर सत्तर की स्पीड से जा रहा है और टाइम होता है डिस्टेंस अपॉन स्पीड, है ना, दूरी बट्टा चाल, ये टाइम होता है। दूरी दो है, चाल सत्तर है, तो दो बट्टे सत्तर हो गया, ये उसका टाइम हो गया। यहाँ पर कितना होगा, एक बट्टा चालीस, क्योंकि एक किलोमीटर चालीस की स्पीड से चला है, फिर एक किलोमीटर दस से चला तो एक बट्टा दस हो जाएगा। इनका एलसीएम ले लेंगे, तीनों का एलसीएम 280 आएगा, ठीक है। सत्तर से चार बार डिवाइड होगा, चार इंटू दो आठ हो जाएगा। चालीस से सात बार डिवाइड होगा, सात इंटू एक सात हो जाएगा। और दस से अट्ठाईस बार डिवाइड हो गया तो ये अट्ठाईस आ जाएगा, ये ऊपर चला जाएगा, ठीक है। अट्ठाईस इंटू चार एक सौ बीस यानी ग्यारह सौ बीस हो जाएगा। और आठ सात पंद्रह, पंद्रह और अट्ठाईस हो जाएगा तैंतालीस। और तैंतालीस को जब आप इसमें डिवाइड करोगे तो ये twenty six point zero five आएगा, almost twenty six point zero five kilometre per hour, ठीक है। यानी ए ऑप्शन जो है वो करेक्ट आंसर होगा इसमें। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, एक समद्विबाहु त्रिभुज है, एक आइसोस्केलस ट्रायंगल है जिसमें ए बी और ए सी इक्वल है। एक ट्रायंगल बना लेते हैं, आइसोस्केलस ट्रायंगल। ये मान लीजिए आइसोस्केलस ट्रायंगल है ए बी सी, इसमें ए बी और ए सी इक्वल है, ये दोनों इक्वल है, ठीक है। उसके बाद कह रहा है बी सी पर डी पॉइंट इस तरह से है कि ए बी बराबर सी डी है। यहाँ पर एक पॉइंट डी है, यहाँ पर एक पॉइंट डी इस तरह से है, तो अगर मिला दें यहाँ से, ये ए बी जो है, ए बी, ए बी जो है ये बराबर है इसके ऑलरेडी, और ए बी फिर जो है वो सी डी के भी बराबर है, मतलब ये तीनों साइड इक्वल है, इस तरह से दिया हुआ आपको। इसके अलावा ई जो है वो डी ई इस तरह से है कि डी ए बी पर लंब है, डी ई ए बी पर लंब है, यहाँ पर 90 डिग्री एंगल बना रहा है, ये ई पॉइंट है, डी ई ए बी पर लंब है, ठीक है। ये दिया हुआ आपको। आपको कह रहा है बी एंगल जो है वो 30 डिग्री है, बी एंगल 30 है, तो ए डी ई की माप कितनी है, यानी ये वाला, ये वाला एंगल बताना है, ये वाला एंगल कितना है, ए डी ई एंगल कितना है। देखिए ध्यान से देखना, बड़ा ट्रायंगल अगर आप देखेंगे तो दो साइड इक्वल है, इस साइड के सामने अगर 30 है तो ए बी साइड के सामने ये वाला भी 30 होगा, ये 30 होगा। अब इस, इस वाले में आए, ए डी सी ट्रायंगल में आए, ए डी सी में ए डी के सामने 30 है और ये दोनों साइड इक्वल है, तो अगर ये 30 है तो तीनों का जोड़ होगा, तीनों का सम होगा 180, और 180 में से 30 माइनस हो गया तो बचा कितना 150। 150। अब ये दोनों साइड बराबर है तो इसका मतलब ये वाला एंगल और ये वाला एंगल बराबर आएगा, और 150 को अगर डिवाइड करें, 150 बचा इन दोनों का जोड़, और बराबर बराबर डिवाइड करें तो ये दोनों आ जाएंगे 75 और 75, ठीक है। पूरे ट्रायंगल में अगर देखें तो ये 30 है, ये 30, ए बी सी में अगर देखें ये 30 है, ये 30 है, तो 60 हो गया। 180 में से ये दो साठ हो गए, इसका मतलब ये पूरा 120 बचा, ये पूरा 120 बचा। 120 में से ये 75 हुआ, ये 75 हो गया, तो इधर वाला 45 बच गया, ये 45 बचा, ठीक है। अब इस वाले ट्रायंगल में ये 45 है, ये ऑलरेडी 90 है, इस ए ई डी में है ना, ये 45 है, ये 90 है, इसका मतलब ये भी 45 ही बचेगा। तो जो ए डी ट्रायंगल है वो 45 आएगा, आंसर होगा ए ऑप्शन। ए ऑप्शन जो है वो करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट देखें, 1800 मीटर की एक रेस में राकेश ने दो मिनट का समय लिया, तो आप बताएंगे राकेश की स्पीड कितनी है। 1800 मीटर दौड़ा दो मिनट, दो मिनट मतलब 120 सेकंड, तो इसका मतलब 1800 बट्टे 120 मीटर पर सेकंड। उसके बाद सूरज, सूरज की स्पीड होगी वही 1800 मीटर, सूरज दौड़ा है 126 सेकंड में, तो इसका मतलब एक अठारह सौ बट्टे एक सौ छब्बीस मीटर पर सेकंड, ये सूरज की स्पीड हो जाएगी। इन दोनों ने इतना इतना टाइम लिया इस रेस में, तो ये इनकी स्पीड हो गई। अब कह रहा है राकेश सूरज को कितनी दूरी से हराएगा। देखो सूरज जो है वो छः सेकंड पीछे रहा है, ये 120 सेकंड में पहुंच गया और ये 126 सेकंड में पहुंच रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि छः सेकंड की दूरी पर है। जैसे, जैसे ये रेस है मान लो, जब राकेश यहाँ पहुंचा तो सूरज इससे छः सेकंड पीछे था, मतलब अगर सूरज को छः सेकंड और मिल जाए तो वो यहाँ पहुंच जाएगा, ठीक है। तो इसका मतलब इतनी डिस्टेंस से आ रहा है, ये छः सेकंड के टाइम से आ रहा है। अब सूरज को छः सेकंड में कितनी डिस्टेंस सूरज कवर कर सकता है वो देख लेते हैं। छः सेकंड में सूरज की स्पीड ये है, छः सेकंड में कितना कवर करेगा, तो डिस्टेंस कितनी आएगी देखो, 1800 बट्टे एक सौ छब्बीस। इस स्पीड से अगर वो छः सेकंड तक दौड़ा तो दूरी बराबर होगा चाल गुणा समय, तो इतनी डिस्टेंस वो दौड़ जाएगा। इसका मतलब इतनी डिस्टेंस से वो हारा है, ठीक है। इतनी डिस्टेंस और दौड़ना था उसको, तो ये डिस्टेंस निकाल लें तो पता लग जाएगा कितने से आ रहा है। इसको सरल कर लेते हैं, अट्ठारह से कट जाएगा ये, अट्ठारह इंटू सात एक सौ छब्बीस होता है, तो छः सौ बट्टे सात आ जाएगा, और छः सौ को सात से डिवाइड करें तो ये आ जाएगा एट्टी एट आ जाएगा, फिर चार बचा तो five, eighty five point seven one, eighty five point seven one आ जाएगा। डी ऑप्शन होगा आंसर, ठीक है, डी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट देखें, अगला अलजेब्रा का क्वेश्चन है, आसान सा क्वेश्चन है। X square plus one upon x square is equal to twenty three है, तो आपको बताया ना x cube plus one upon x cube कितना होगा। देखें x square plus one upon x square आपको दिया हुआ है, इसमें दोनों तरफ दो ऐड कर दें, दो ऐड कर देंगे तो ये x plus one upon x का होल स्क्वायर बन जाता है, ये सभी लोग जानते हैं। ये ट्वेंटी फाइव हो गया, इसका मतलब x plus one upon x हो गया फाइव, अंडर रूट कर लेंगे ट्वेंटी फाइव का तो ये फाइव आ गया। इसका क्यूब कर देंगे तो आपको x cube और वन अपॉन एक्स क्यूब की वैल्यू मिल जाएगी। तो x plus एक बट्टे एक्स का दोनों तरफ क्यूब कर दें तो ये होगा x cube plus one upon x cube plus three into x one upon x और x plus one upon x, और ये हो जाएगा वन ट्वेंटी फाइव। ये x तो इससे कैंसिल आउट हो जाएगा, इसकी वैल्यू तीन रख देंगे, सॉरी पाँच रख देंगे, x plus x one one upon x, तो पाँच इंटू तीन पंद्रह होगा, पंद्रह इधर ला के माइनस कर देंगे, एक्स क्यूब और वन अपॉन एक्स क्यूब बराबर पंद्रह माइनस होगा तो एक सौ दस बचेगा, आंसर हो जाएगा one one zero, one one zero B option हो जाएगा आंसर। ये भी आसान सा क्वेश्चन था बिल्कुल। नेक्स्ट, आपको इसको साधारण भिन्न में बदल के बताना है, साधारण भिन्न यानी सिंपल फ्रैक्शन में बदल के बताना है क्या होगा। तो इसका रूल क्या होता है, देखो जो बार वाली फ्रैक्शंस होती है जिनमें बार लगा हुआ होता है, क्या रूल होता है कि पहले आप जितनी भी नंबर में डिजिट लिखी है सारी लिख दीजिए, सेवन एट वन टू, फिर जिन पर बार नहीं है वो डिजिट माइनस कर दें, सेवन और एट पे बार नहीं लगा हुआ है तो सेवन एट माइनस कर दें, डिवाइड बाई पॉइंट के आगे, पॉइंट के इस तरफ जितनी डिजिट पे बार लगा हुआ है उतने नाइन लिखें, तो दो डिजिट पे बार लगा है वन और टू पे, तो इसलिए दो बार नाइन लिखेंगे, और पॉइंट के आगे जितनी पर बार नहीं लगा है उतने जीरो लिख दें, तो उतने जीरो लिख देंगे। इसमें से ये माइनस कर लेंगे, सेवन एट वन टू में से सेवन एट माइनस करेंगे, बारह माइनस आठ चार, दस माइनस सात तीन, और उसके बाद ये सात और सात, और ये हो जाएगा नाइन नाइन जीरो जीरो। इसको सिंप्लीफाई करना पड़ेगा। देखो ये तो ऑब्वियसली या तो ग्यारह से कटेगा, या तीन से, या नौ से, या पाँच से, या दो से, या दस से, है ना, इन्हीं नंबर से कटता ही है। तो इसको आप काट के देख ले, तीन से काट दें या फिर छः से काट के देख ले, क्योंकि दो से तो कट ही रहा है और तीन से भी सात चौदह सत्रह इक्कीस नहीं कट रहा है, तो इसका मतलब छः से काट सकते हैं। तो छः से कैंसिल आउट कर लें इसको, छः से कैंसिल आउट करेंगे तो ये आएगा वन टू एट नाइन और यह आ जाएगा one six five and zero, बारह सौ नवासी बट्टे सोलह सौ पचास। आगे ये कटेगा नहीं है ना, तीन से या ग्यारह से नहीं कट रहा है, ठीक है। तो आंसर डी ऑप्शन हो जाएगा फिर, ठीक है, डी ऑप्शन होगा। नेक्स्ट देख लो, अगला दिया हुआ है कि अगर five zero six two five इसको डिवाइड करें बारह पॉइंट पाँच से तो यह आएगा चार हज़ार पचास।
और हमें ये पूछा है कि 506.25 इसको डिवाइड करें 1.25 से तो कितना आएगा। अब इसको इसके जैसा बना दे, देखो इसके जैसा बनाएंगे तो दो डिजिट पे पॉइंट लगाना है, दो डिजिट पे पॉइंट तब लगेगा जब हम इसमें क्या करें, दो डिजिट पे पॉइंट तब लगेगा जब 100 से डिवाइड कर दें इसको, ठीक है। 100 से डिवाइड करते ही यहाँ पे दो डिजिट पे पॉइंट लग जाएगा, ठीक है, और ये इस तरह से बन जाएगा। और यहाँ पे ये पॉइंट जो है इसको इस तरफ लेके जाना, लेफ्ट में शिफ्ट करना है केवल एक डिजिट में। जब एक डिजिट में शिफ्ट करना है तो इसमें 10 से डिवाइड करेंगे, यानी यहाँ 10 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये 1.25 हो जाएगा, ठीक है। एक्चुअल में हमने क्या किया, 4050, तो उस तरफ हमने क्या किया, ऊपर 10 से मल्टीप्लाई किया, नीचे 100 से मल्टीप्लाई किया, ठीक है। जीरो कट जाएगा 10 से, एक जीरो हट जाएगा, एक जीरो ये भी हट जाएगा, ठीक है। इसका मतलब वैल्यू क्या आ जाएगी, 405। तो जो पूछा गया वो होगा 405, ठीक है। डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, दो संख्याओं का अनुपात 3 और 4 है, तो एलसीएम 180 दिया हुआ है, तो आपको बताना है छोटी संख्या क्या होगी। देखो नंबर मान लो आप कि तीन एक्स और क्या है चार एक्स, तो एलसीएम हमेशा क्या होता है इन नंबर का, इनका three into four into x, ये इनका एलसीएम होता है जब भी रेशियो दिया हो, क्योंकि एक्स एच सी एफ होता है इनका, एक्स जो होता है वो एच सी एफ होता है। ये आपको क्लास में बताया जाता है अच्छे तरीके से कि एक्स जो है वो रेशियो जब निकालते हैं तो एक्स जो है वो एच सी एफ होता है, तो एच सी एफ इंटू ये बाकी दो फैक्टर जो दोनों रेशियो होते हैं जो है वो अदर फैक्टर होते हैं एलसीएम के, तो ये तीन फैक्टर आते हैं हमेशा जब भी दो संख्याओं का एलसीएम लेते हैं। और ये दिया हुआ है हमें 180 के इक्वल, तो अगर हम यहाँ से x की वैल्यू निकालें यानी 12 से डिवाइड करें इधर लाके, तो x की वैल्यू 15 आ जाएगी। इसका मतलब छोटा नंबर ये है, ये बड़ा नंबर है, तो x की जगह अगर 15 रख दें तो तीन इंटू पंद्रह यानी कितना हो जाएगा 45, छोटा नंबर 45 होगा। डी ऑप्शन करेक्ट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट देखें, A cube minus B cube दिया हुआ है, ए माइनस बी दिया हुआ है, ए बी की वैल्यू पूछिए, आसान सा क्वेश्चन है। ए माइनस बी थ्री दिया हुआ है आपको, इसका क्यूब कर दें दोनों तरफ, तीन का क्यूब कर दें तो A cube minus B cube minus का three A B into A minus B, और इधर हो जाएगा twenty seven. A cube minus B cube की वैल्यू गिवन आपको four one four three A B, A minus B भी गिवन है, ए माइनस बी थ्री है और ये ट्वेंटी सेवन। चलिए ट्वेंटी सेवन को उधर ले जाके माइनस कर लेते हैं और ये नाइन ए बी होगा, इसको इधर ले आते हैं तो नाइन ए बी प्लस का हो जाएगा, सत्ताईस जो है वो चार सौ चौदह में से माइनस हो जाएगा, ठीक है। उधर ले जाके माइनस करेंगे तो ये थ्री एट्टी सेवन आएगा। नाइन से डिवाइड कर देंगे तो नाइन इंटू फोर और नाइन इंटू थ्री, यानी ए बी की वैल्यू फोर्टी थ्री होगी। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। ठीक है, नेक्स्ट, इस समीकरण में ए की वैल्यू निकालनी है। सिंप्लीफिकेशन है, बिल्कुल आसान सा। एक से ही एक बट्टे तीन दिया हुआ है, तीन से ही एक बट्टे दो दिया हुआ है और बराबर दो से ही दो बट्टे सात प्लस ए। ए की वैल्यू चाहिए। चलो इसको ऐसे लिख सकते हैं, बीच में प्लस लगा सकते हैं, इसमें भी बीच में प्लस लगा सकते हैं और इन दोनों को उधर ले आएंगे तो दो माइनस का हो जाएगा और दो बट्टा सात भी माइनस का हो जाएगा, इधर ए हो जाएगा। ठीक है, अब इसको सोल्व कर लेते हैं। तीन और एक चार, चार में से दो घटाएंगे तो ये तो दो बचा। ठीक है, नंबर तो दो बचा जो इंटीजर वैल्यू है वो तो। इन तीनों का रेशियो थ्री टू और सेवन, इनका रेशियो आएगा सात दो और तीन, इनका एलसीएम, सॉरी एलसीएम आएगा फोर्टी टू। तीन से ये चौदह बार डिवाइड होगा, दो से ये इक्कीस बार डिवाइड होगा और सात से ये छः बार, छः इंटू दो बारह हो जाएगा, ये बराबर में ए हो जाएगा। इसको सोल्व कर लें तो दो प्लस ये चौदह माइनस बारह दो यानी तेईस, तेईस बट्टे बयालीस, ये ए की वैल्यू आ जाएगी। दो सही तेईस बट्टे बयालीस, यानी डी ऑप्शन जो है वो करेक्ट आंसर है इसका। ठीक है, दो सही तेईस बट्टे बयालीस। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीन संख्याएं हैं और कह रहे हैं कि ये इस तरह से अनुपात में या प्रोपोर्शन में या समानुपात में है कि चौथी संख्या चतुर्थानुपाती है। ठीक है, तो कौन सा ऐसा ऑप्शन है जिसमें फोर्थ नंबर जो है वो इनका चतुर्थानुपाती या फिर फोर्थ प्रोपोर्शन में नहीं है। ठीक है, सिंपल सा तरीका होता है कि इनका रेशियो जो है वो इक्वल रहता है या फिर मल्टीप्लाई जो है वो सेम रहता है। देखो इक्कीस इंटू सात एक सौ सैंतालीस और चौबीस इंटू छः एक सौ चौवालीस प्लस तीन ये भी एक सौ सैंतालीस बराबर आ रहा है, तो ये तो सही प्रोपोर्शन है। यहाँ देखिए बारह इंटू अठारह और सत्ताईस इंटू आठ, या फिर सिंपल रेशियो देख लें, अगर आप मल्टीप्लाई नहीं देखना चाहें तो इन दोनों का रेशियो आएगा तीन दो और इन दोनों का रेशियो भी तीन दो बराबर आ रहा है, तो इसका मतलब ये भी सही है। इसका देखें तो इन दोनों का रेशियो आएगा दो एक और इन दोनों का रेशियो भी दो एक आएगा, ये भी सही है। इन दोनों का रेशियो आएगा नौ और दो, जबकि इन दोनों का रेशियो आएगा सात और दो, ये बराबर नहीं आ रहे हैं दोनों रेशियो, है ना। इसका मतलब सी ऑप्शन जो है वो सही प्रोपोर्शन में नहीं लिखा हुआ है, उसमें फोर्थ प्रोपोर्शन गलत लिखा हुआ है। ठीक है, तो सी आंसर हो जाएगा इस। नेक्स्ट।
कह रहा है एक कंपनी द्वारा निर्मित यूनिट्स में से 2019 में 12,500 यूनिट और 2020 में 10,625 यूनिट, जबकि कंपनी बी जो है उसने 2019 में 34,000 यूनिट और 2020 में 30,600 यूनिट उसने प्रोड्यूस किया, यानी प्रोडक्शन किया, उसका इतना यूनिट का प्रोडक्शन है। एक्स और वाई जो है वो ए और बी द्वारा 19 से 2019 से 2020 तक जितनी यूनिट उन्होंने प्रोड्यूस की है उसमें होने वाली परसेंट कमी को दिखाते हैं। एक्स जो है वो ए की जो परसेंट कमी है प्रोडक्शन में वो बताता है और वाई जो है वो बी के प्रोडक्शन में परसेंट कमी को बताता है। तो अब आपको एक्स और वाई का रेशियो बताना है। देखो एक्स में के प्रोडक्शन में कितनी कमी हुई, 12,500 से 10,625 हो गया, 12,500 से 10,625 हो गया, इतनी कमी हुई। कितने पर हुई, 12,500 पर हुई, ठीक है। परसेंट में बदलेंगे इंटू सौ, ये तो हो गया एक्स के जो प्रोडक्शन है उसमें परसेंटेज में कमी, ये एक्स की वैल्यू है, ये एक्स की वैल्यू है, ए के प्रोडक्शन में जो कमी हुई है उसका परसेंट है ये। वाई की वैल्यू यानी बी के प्रोडक्शन में कितनी कमी हुई, तो बी का प्रोडक्शन चौंतीस हजार था, चौंतीस हजार से गिरकर तीस हजार छः सौ हो गया, यानी इतनी कमी हुई, और ये कमी हुई चौंतीस हजार पर, ठीक है, इंटू सौ कर देंगे। अब इन दोनों का रेशियो तो पूछा है अपने से, तो यही रेशियो लगा लेते हैं। देखो हंड्रेड कैंसिल आउट हो जाएगा, इसकी जरूरत नहीं है अपने को, है ना, नहीं लिखते तो भी चलता, ठीक है। इनको अगर थोड़ा सोल्व करें, बारह पाँच सौ में से दस छः सौ पच्चीस घटाएं तो दस माइनस पाँच पाँच हो जाएगा, नौ माइनस दो सात हो जाएगा, और ये चौदह माइनस छः आठ हो जाएगा, और ग्यारह माइनस दस एक हो जाएगा, अठारह सौ पिचहत्तर बट्टे बारह पाँच सौ ये बचा। इस तरफ इसमें से ये घटाएं तो ये जीरो जीरो चार और तीन, ये चौंतीस सौ ही हो गया, ठीक है, चौंतीस सौ बट्टे चौंतीस हज़ार, यानी ये तो कट जाएगा, कितना आ जाएगा बट्टे दस, एक बट्टे दस आ जाएगा ये तो। इसको अगर हम और सरल करें, पच्चीस से काट दें तो ये पाँच सौ हो जाएगा, पच्चीस से कट के ये पच्चीस इंटू सात और ये पच्चीस इंटू पाँच, ठीक है। फिर पच्चीस से डिवाइड करें तीन और ये बीस, और दस से ये बीस कट जाएगा कितनी बार, दो बार, तो इधर तीन बट्टे दो बचा और इधर एक बचा, एक बट्टा एक बचा। इसको और सिंप्लीफाई करें, क्रॉस प्रोडक्ट करें तो तीन इंटू एक और दो इंटू, तो तीन और दो, तीन अनुपात दो आ जाएगा। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा, सेवेंटी टू नंबर का आंसर सी, ठीक है।
इसमें भी देखो आपको परसेंट वगैरह निकालने की ज़रूरत नहीं होती है ना। आप अगर रेशियो पूछा है तो सीधा रेशियो लिखें और फटाफट जो नंबर है उनको कैंसिल आउट करके आंसर निकाल लें। अब इसके बाद में ये डीआई का क्वेश्चन आपको दिया हुआ है कि 2012-13 में चावल का उत्पादन उसी वर्ष उत्पादित फ़सलों का, सभी फ़सलों का कुल कितना प्रतिशत था? देखो 2012-13 में चावल कितना हुआ है? 75 और उस साल टोटल प्रोडक्शन कितना हुआ इनको ऐड कर लो। इनको ऐड करेंगे तो 25 25 50 70 50 20 70 70 और पिचहत्तर, एक सौ पैंतालीस, एक सौ पैंतालीस और ये 200 मतलब टोटल प्रोडक्शन 200 का हुआ है। ठीक है, मिलियन टन में बोला हुआ है 200 मिलियन टन का प्रोडक्शन हुआ है और उसमें चावल का प्रोडक्शन 75 है। तो अगर हम परसेंट में बदलें तो 75 200 का कितने परसेंट है? ठीक है, ये सिंपल हो जाएगा, दो से डिवाइड करेंगे तो साढ़े सैंतीस परसेंट आएगा, thirty seven point five percent, यानी डी ऑप्शन हो जाएगा। सिंपल सा क्वेश्चन है, बिल्कुल आसान सा। नेक्स्ट, एक समकोण त्रिभुज की दो लंबवत भुजाओं के बीच का अंतर। समकोण त्रिभुज दिया हुआ आपको, ये मान लीजिए समकोण त्रिभुज है और इसकी जो परपेंडिकुलर साइड है, यानी जो 90 डिग्री का कोण बनाती है, उनका अंतर दो है। मान लो ये x है तो ये x plus दो है, ठीक है। इसका एरिया 24 दिया हुआ है। एरिया क्या होता है? One upon two base into perpendicular है ना, आधार इंटू लंब। तो x into x plus दो की वैल्यू कितनी है? 24 है। इस टू को इधर मल्टीप्लाई कर दें तो x और x plus two की वैल्यू हो गई 48 ठीक है। अब दो नंबर ऐसे ढूंढो जिनका अंतर दो हो। देखो ये x है, ये x से दो ज़्यादा है, ऐसे दो नंबर जिनका अंतर दो हो और गुणा अड़तालीस हो तो डेफिनेटली आठ और छः होंगे, छः और आठ हो जाएँगे, यानी x की वैल्यू छः है और x plus दो की वैल्यू आठ है, छः और आठ। और वैसे भी आप आइडिया लगा सकते हैं ट्रिपलेट होगा, ये छः होगा, ये आठ होगा, तो ये दस हो जाएगा, ठीक है, ट्रिपलेट बन जाएगा, छः आठ दस। और परिमाप पूछा है तो तीनों का जोड़, यानी दस और आठ अठारह, अठारह और छः चौबीस, पेरीमीटर यानी तीनों का सम, तो चौबीस आ जाएगा तीनों का जोड़, ट्वेंटी फोर। डी ऑप्शन जो है वो करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट, इसका आंसर बताना आपको, सिंपल सा क्वेश्चन है, one minus cos square A into sec square A, इसकी वैल्यू क्या होगी? देखो one minus sine cos square A identity है, सीधा पता है one minus cos square A किसके बराबर होता है, साइन स्क्वायर ए। और सेक जो है वो किसका अपोजिट होता है, इनवर्स होता है कोस का, तो सेक की जगह वन अपॉन कोस लिख देंगे और साइन स्क्वायर बट्टा कोस स्क्वायर, साइन बट्टा कोस क्या होता है टेन, तो आंसर हो जाएगा टेन स्क्वायर ए, ठीक है, यानी बी ऑप्शन हो जाएगा। ये आपके 25 क्वेश्चंस थे।
मैथ्स के जो पेपर के। कुछ एक क्वेश्चन में, एक दो क्वेश्चन में कैलकुलेशंस हैं, बाकी क्वेश्चन बिल्कुल आसान आसान से जैसे एग्जाम पे आते हैं उसी लेवल के क्वेश्चन हैं। ठीक है, उम्मीद है सभी लोगों को समझ में आया होगा और जो भी आपके डाउट्स रहे हैं वो क्लियर हुए होंगे। ठीक है, अगले पेपर के सॉल्यूशन के साथ में फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।